हेलो, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे विजुअल बेसिक में शीट को इंसर्ट या ऐड कैसे करते हैं। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे दो शीट हैं। तो Excel में शीट इंसर्ट करने के लिए हम सिंपल सा किसी शीट के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंसर्ट का ऑप्शन आता है। इंसर्ट से यहाँ पे हम इस शीट को ओके करेंगे तो यहाँ पे नई शीट इंसर्ट हो जाएगी। ठीक, यही काम हमें विजुअल बेसिक में करना है। <clears throat> देखिए यहाँ पे एक छोटा सा मैंने कोड लिखा हुआ है। Excel किसी भी शीट को इंसर्ट जब भी आप करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट जो आपकी एक्टिवेट एक्टिव शीट रहेगी उससे पहले इंसर्ट करता है। लेकिन अगर आपको अपने हिसाब से शीट इंसर्ट करनी है, मुझे इसके बाद में शीट इंसर्ट करनी हो या पहले शीट इंसर्ट करनी हो, ठीक है, तो यहाँ पे सीखेंगे हम, छोटा सा macro है। तो देखिए सबसे पहले दो ईजीएस्ट मेथड हैं शीट को इंसर्ट करने के, शीट शीट्स डॉट ऐड और वर्क शीट्स डॉट ऐड। इन दोनों मेथड से शीट ऐड होती है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि जब भी आप शीट को ऐड करेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो भी एक्टिव एक्टिव शीट रहेगी, मेरे यहाँ पे एक्टिव शीट जैसे सेकंड है, तो सेकंड शीट से पहले जो भी एक्टिव शीट रहेगी उससे पहले शीट को इंसर्ट करेगा। ठीक है, अगर मुझे इसके बाद में शीट इंसर्ट करनी है, अपनी शीट के बाद में इंसर्ट करनी है, तो उसके लिए मुझे यहाँ पे कोड को एक्सटेंड करना पड़ेगा, थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए शीट्स डॉट ऐड, हमने एक ही शीट <clears throat> यही कोड यहाँ पे भी लिया है, शीट्स ऐड, शीट को ऐड करेगा, लेकिन कहाँ पे ऐड करेगा, इस लाइन को हमने लिखना है यहाँ पे आफ्टर शीट्स। हमारी शीट जो है उसमें जिस शीट का नाम ये है, यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में हमने इस शीट का नाम लिखा हुआ है, उस शीट के बाद ये इस शीट को इंसर्ट करेगा। इसी तरह की अगर मुझे इस शीट से पहले किसी शीट को इंसर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, sheets dot add, sheets dot add before sheets, ये इसका नाम हमने यहाँ पे लिख दिया कि इसके before, इस शीट से पहले इसको ऐड करना है। तो अगर हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो अब सपोज कर लीजिए कि मैं अपने एक्टिव शीट शीट वन का करता हूँ, ठीक है, और इसको रन करता हूँ <clears throat> F eight से शीट्स, और यहाँ पे देखिए इसने शीट वन से पहले शीट ऐड कर दी है। ठीक है, अब शीट सिक्सटीन से पहले ये शीट को ऐड करेगा। देखिए यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो इससे पहले हमने शीट अपना एक्टिव यहाँ पे रखा था, इसने नया शीट यहाँ पे क्रिएट करा और इसने नया शीट, ये जो भी शीट इंसर्ट होगी जो हमारी एक्टिव शीट होगी उससे पहले ही होगी बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन अगर मुझे अपनी शीट के जो हमारी शीट है यहाँ पे <clears throat> अपनी जो पसंद की शीट, जो शीट के बाद में हम किसी को ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आफ्टर शीट का नाम लिख देंगे, after semi colon is equal to sheets dot sheet का नाम जिसके बाद में हमें शीट ऐड करनी है। इस कोड को आप रन करेंगे तो आप देखिए हमारी शीट एक्टिव ये थी और इसने यहाँ पे नई शीट ऐड कर दिया। <clears throat> इसी तरीके से इस शीट से पहले, ठीक है, अब आपका कर्सर कहीं भी, भी रहेगा, जैसे मान लिया मुझे इस शीट को एक्टिव शीट बना दिया और मैंने कोड में लिखा हुआ है कि मेरी शीट जो ये है इससे पहले मुझे शीट को ऐड करना है, तो ये जो नई शीट ऐड करेगा इस इस शीट से पहले एक्टिवेट कर देगा। इसमें आपको शीट को एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हमने कोड रन किया तो इसने क्या करा कि शीट जो हमारी थी, जो हमने यहाँ पे कोड में शीट मेंशन कर रखी है, उससे पहले इसने एक शीट इंसर्ट कर दिया। तो एक छोटा सा वीडियो था कि किस तरीके से शीट्स को ऐड करते हैं और किसी पर्टिकुलर शीट से पहले या बाद में उसको इंसर्ट करते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगली बार मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.